Hello everyone and welcome to the new video from SkillBuzz. आज के वीडियो में मैं आपको सेवन विंडोज से रिलेटेड शॉर्टकट्स बताने वाला हूं to make your life easier. इन सभी शॉर्टकट्स को अगर आप यूज करोगे तो डे टू डे लाइफ में आपकी जो प्रोडक्टिविटी है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी because you will save a lot and lot of time by using these shortcuts. तो चलो हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला शॉर्टकट है to preview your desktop. For example हम लोग किसी भी ब्राउजर में वर्क कर रहे हैं, गूगल क्रोम, मोजिला फायरफॉक्स, कहीं पर भी, एंड वहां पर जाकर के हम लोगों को फॉर एग्जाम्पल डेस्कटॉप पर चेक करना है दैट डेस्कटॉप पर मेरी फाइल्स जो हम लोगों ने सेव की थी वो है या नहीं। तो हमारे पास क्या ऑप्शंस होते हैं। फर्स्ट ऑप्शन तो ये है दैट आप विंडोज डी बटन प्रेस करो एंड आपका जो डेस्कटॉप है वो आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। एंड वापस से जब आप विंडोज डी बटन प्रेस करोगे तो जिस टैब से आप डेस्कटॉप पे गए थे आप उसी टैब पर जो है वो वापस आ जाओगे, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट शॉर्टकट है, that is Windows D to go to go to desktop. But कई बार हम लोगों को डेस्कटॉप पे जाने की जरूरत नहीं पड़ती है बिकॉज हम लोगों को बस एक स्नीक पिक लेना पड़ता है, एक बेसिकली हम लोगों को बस एक बार डेस्कटॉप पर व्यू करना पड़ता है दैट चीजें वहां पर है या नहीं। इस चीज के लिए आप प्रीव्यू डेस्कटॉप वाले शॉर्टकट को यूज कर सकते हो। टू प्रीव्यू योर डेस्कटॉप आपको अपने कीबोर्ड पर Windows and comma button press करना है। जितनी देर तक आप Windows plus comma button press करके रखोगे उतनी देर तक आपको डेस्कटॉप जो है वो दिखाई देगा। एंड जैसे ही आप विंडोज बटन को रिमूव कर दोगे, विंडोज बटन से अपने फिंगर को रिमूव कर लोगे, तो आपका जो टैब था जहां से आप डेस्कटॉप को व्यू कर रहे थे वो जो है वो वापस से आ जाएगा, ठीक है। इन दोनों में क्या डिफरेंस है Windows D and Windows comma में? विंडोज डी आपको परमानेंटली डेस्कटॉप पर लेकर के चला जाता है, बट विंडोज प्लस कॉमा का जो शॉर्टकट है वो आपको केवल और केवल डेस्कटॉप का एक प्रीव्यू दिखाता है, वो आपको डेस्कटॉप पर विजिट नहीं करके देता, वो आप, आपको डेस्कटॉप पर लेकर के जाके नहीं देता है, ठीक है। इसके बाद हम लोग अगर नेक्स्ट शॉर्टकट की बात करें तो वो है Windows plus alt plus R. ये बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल शॉर्टकट है, बट मैं इसको यूज करने के लिए आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। वाई, मैं अभी आपको रीजन बताता हूं। Windows alt and R button जैसे ही आप प्रेस करते हो अपने कीबोर्ड पे, तो आप देखोगे दैट मेरा जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है यहां पर जो है वो स्टार्ट हो चुका है। एंड एक बार रिकॉर्ड हो जाने के बाद अगर मैं इस स्क्रीन को, इस रिकॉर्डिंग को स्टॉप कर देता हूं तो ये मेरा ऑटोमेटिकली जो रिकॉर्डेड वीडियो था वो सेव हो जाता है। बट इस पर्टिकुलर ऑप्शन को मैं आपको यूज करने का रिकमेंडेशन नहीं दे सकता हूं बिकॉज इस पर्टिकुलर शॉर्टकट से that is Windows plus alt plus R, जो आपका डिफॉल्ट विंडोज का स्क्रीन रिकॉर्डिंग का सिस्टम होता है वो बहुत बहुत ही ज्यादा स्पेस लेता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपके 10 मिनट्स की वीडियो हो सकता है कुछ 500 600 एमबीज तक चली जाए, ठीक है। तो इस चीज के लिए आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए काफी सारे अलग अलग सॉफ्टवेयर है, जैसे कि स्क्रीन रेक है या फिर कैमटेशिया रिकॉर्डिंग है, ये सबको आप जनरली यूज कर सकते हो अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए, जहां पर आपके 10 मिनट की अगर फाइल है तो हार्डली 20 एमबी की होगी या फिर 15 एमबी की होगी एंड सो ऑन, ठीक है।
उसके बाद जो हम लोग नेक्स्ट शॉर्टकट देखने वाले हैं वो होने वाला है क्लिपबोर्ड हिस्ट्री। क्लिपबोर्ड हिस्ट्री का मतलब ये है दैट कई बार ऐसा होता है दैट आपको मल्टीपल चीजें कॉपी पेस्ट करनी पड़ती हैं, तो वैसे में आप क्या करते हो, एक जगह से चीजों को कॉपी करके दूसरी जगह पर पेस्ट करते हो, फिर से फर्स्ट प्लेस पे आते हो, कॉपी करते हो, फिर सेकंड जगह पे जाके पेस्ट करते हो एंड सो ऑन। इसमें आपका काफी ज्यादा टाइम जो है वो वेस्ट हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे इन चारों लाइनों को पेस्ट, कॉपी पेस्ट करना है, तो मैं पहले इस लाइन को कंट्रोल सी से कॉपी कर लूंगा, फिर दूसरी लाइन को कंट्रोल सी से कॉपी कर लूंगा, फिर जो भी लाइन, जो जो लाइन मुझे चाहिए होंगी उनको मैं कंट्रोल सी कंट्रोल सी करके रख लूंगा, ठीक है। एंड जब भी मुझे चीजों को पेस्ट करना होगा, जैसे फॉर एग्जांपल मैं नोटपैड में आ जाता हूं एंड यहां पर मुझे इंडिविजुअली, जैसे मैंने फोर लाइंस को कॉपी किया ना, उन सबको उसी ऑर्डर में नहीं पेस्ट करना, अपने नीड के अकॉर्डिंग पेस्ट करना है, तो मैं अपने कीबोर्ड शॉर्टकट का यूज करूंगा, that is Windows plus V. Control V से पेस्ट होता है तो, बट कंट्रोल वी जो है ना, आपका जो कंट्रोल we है वो आपके केवल और केवल लास्ट कॉपीड टेक्स्ट को ही जो है वो यहाँ पर आकर के पेस्ट करेगा। बट मैंने यहाँ पर चार पांच चीजें कॉपी की थी, मैं चाहता हूं that previously copied file मैं यहाँ पर पेस्ट करूं, तो मैं कंट्रोल we ना प्रेस करके Windows and V button press करूंगा। तो जैसे ही मैं विंडोज वी बटन प्रेस करता हूं, आप यहां पर देखो जितने सारी चीजें, चीजें मैंने रिसेंटली कॉपी की हुई है वो सब के सब मुझे यहां पर देखने को मिल जाएगी। एंड यहां पर से मुझे कौन से पर्टिकुलर लाइन को पेस्ट करना है वो मैं यहां से जो है वो सेलेक्ट कर सकता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे ये पेस्ट करना है, you can see यहां पर ये पेस्ट हो गया, विंडोज वी किया एंड इसके अलावा लेट से मुझे थर्ड वाले चीज को कॉपी, अ, पेस्ट करना था तो यहां पर पेस्ट हो गया। तो इस तरीके से आप मल्टीपल चीजों को पहले आप एक जगह पर कॉपी कर लो एंड तब आप जो है वो अपने नीड के अकॉर्डिंग जब आप पेस्ट करोगे तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको कंट्रोल वी बटन को ही याद रख करके जो लास्ट कॉपीड आइटम है उसी को पेस्ट करना है, ठीक है। I hope आप ये शॉर्टकट को समझ गए होंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट शॉर्टकट है that is alt tab. ये काफी ज्यादा पॉपुलर शॉर्टकट है, I hope आपको ये चीज पहले से पता होगी। ऑल्ट टैब करने से आपके पीसी में जितने भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जितने भी आप, अ, चीजों को ओपन करके रखते हो उसके बीच में आप जो है वो नेविगेट कर सकते हो। And similarly control shift tab से ये जो चीज है वो पीछे की तरफ जो है वो जाने लगती है एंड कंट्रोल टैब से ये चीज जो है वो आगे की तरफ जाने लगती है। सिमिलरली जैसा हम लोगों ने शॉर्टकट्स देखा है, अ, गूगल क्रोम के शॉर्टकट्स का, that is control tab से चीजें जो है वो आगे बढ़ती हैं एंड कंट्रोल शिफ्ट टैब से चीजें पीछे की ओर बढ़ती हैं। सिमिलर उसी टाइप का ऑल्ट टैब जो है वो आपके विंडोज में जितने भी, अ, ओपन फाइल्स हैं, ओपन टैब्स हैं, उनमें स्विच करने के लिए हेल्पफुल हो जाता है, ठीक है। इसके बाद विंडोज एल काफी ज्यादा एक हेल्पफुल शॉर्टकट हो जाता है बिकॉज कई बार हम लोगों को थोड़ी देर के लिए अपने पीसी से दूर होना पड़ता है, तो आप quickly Windows L button press करोगे तो आपका जो विंडोज है वो लॉक हो जाएगा। L is to lock your laptop और, अ, पीसी जो भी आप यूज कर रहे हो। आप क्विक वे में चीजों को जो है वो लॉक करके एंड जब आप वापस आओगे तब आप इसको अनलॉक करके अपने काम को जो है वो कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है। एंड जो लास्ट शॉर्टकट मैं आपको बताना चाहूंगा बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है टास्क मैनेजर ओपन करने का शॉर्टकट। जनरली हम लोग control alt delete button press करते हैं अपने कीबोर्ड पे एंड तब जाकर के हम लोग टास्क मैनेजर को लेकर के आते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने अभी कंट्रोल ऑल्ट डिलीट प्रेस किया, यहां से मेरे पास एक टास्क मैनेजर का ऑप्शन है, ये मैं लेकर के आया।
बट इतने ज्यादा ये दो स्टेप्स से ज्यादा बेटर है, आप सिंपली ये शॉर्टकट याद रखो, control shift and escape. Control shift escape से एक ही बार में आपका जो टास्क मैनेजर है वो ओपन हो जाएगा एंड टास्क मैनेजर से आप जो है वो अपने जो भी ओपन एप्लीकेशंस हैं उनको काफी बेटर वे में जो है वो आप आ, मतलब एक तरीके से इसको सॉर्ट आउट कर सकते हो। आपको जो एप्लीकेशन क्लोज करना है क्लोज कर सकते हो, आप परफॉर्मेंस देख सकते हो, ऐप हिस्ट्री, स्टार्टअप में चीजों को इनेबल डिसेबल कर सकते हो एंड सो ऑन। ठीक है, तो इस तरीके से कुछ अप्रॉक्सीमेटली हम लोगों ने सेवन शॉर्टकट्स सीखे हैं। आई होप आपको ये सारे के सारे शॉर्टकट काफी ज्यादा बेटर लगे होंगे। इसके बाद हम लोग कुछ और शॉर्टकट्स लेकर के आएंगे जो कि आपके डे टू डे प्रोडक्टिविटी को और भी ज्यादा इंक्रीज कर दे। तो see you in the next video. Till the next video, bye bye, take care and do check our website skillbuzz.in, जहां पर आपको काफी ज्यादा क्वालिटी कोर्सेज मिल जाएंगे। चाहे हम लोग रेज्यूमे इंटरव्यू ट्रेनिंग की बात कर ले, स्पोकन इंग्लिश की काम बात कर ले, यहाँ पर जो दोनों कोर्सेज है वो बिल्कुल फ्री है। या फिर आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल देख लो, ये किसी भी इंडस्ट्री स्टैंडर्ड सॉफ्टवेयर बन जाता है। ये कहीं पर भी आप जाओ, आप किसी भी फील्ड में हो, फाइनेंस, मार्केटिंग, एलओएस, किसी भी आप फील्ड में रहो, आपको एक्सेल की जरूरत हमेशा पड़ेगी। तो काफी ज्यादा बेसिक लेवल से एक्सेल को आपको टीच किया गया, आप एक्सेल का कोर्स जरूर से चेकआउट कर सकते हो। एंड अगर आपको एक्सेल अच्छे से आती है तो आप वीबीए मैक्रोज की तरफ जो है वो जा सकते हो, जो कि एक एडवांस वर्जन हो जाता है एक्सेल का, जिसको आप चेकआउट कर सकते हो। Apart from that, ethical hacking, Microsoft Word, graphic designing, आप अपने नीड के अकॉर्डिंग मल्टीपल कोर्सेज जो है हमारे वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हो। काफी ज्यादा डिटेल्ड कोर्सेज हैं एंड बहुत ही बेसिक से हम लोग इस चीज को, कोर्सेज को स्टार्ट करते हैं। तो see you in the next video. Till the next video, bye bye and take care.